Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज की बात में बात करने वाले हैं बेटा जो, जो भी महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ यूनिवर्सिटी से है, उसके लिए जो बनारस में है उसके लिए बेटा लेके आए हम लोग जो इंप्रूवमेंट का पेपर होने वाला है, अठारह तारीख से स्टार्ट है बेटा इंप्रूवमेंट के पेपर। तो उनके लिए हम BSc improvement exam के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे रहे हैं। तो तीनों पेपर एक साथ में, फर्स्ट सेकंड और थर्ड, तीनों पेपर एक साथ में दे रहे हैं। दो हज़ार बाईस के जनवरी में जो आपको हो रहा है, अठारह जनवरी को स्टार्टिंग होने हैं, उनके पेपर की बात करने वाले हैं। बॉटनी के फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों पेपर एक साथ में आपको क्या क्या पढ़ना है, ठीक है। ये पढ़ के आप पचासी परसेंट प्लस लेके आएंगे और आपको बस इतने क्वेश्चन याद करना है, वही अठारह क्वेश्चन याद करना है। टोटल अठारह क्वेश्चन याद करके आप पचासी परसेंट प्लस लेके आएंगे, ठीक है बेटा। तो अच्छे तरीके से रट लेना जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ, इनके अलावा कुछ और मत पढ़ना, कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं है तीनों पेपर में, ठीक है। आप याद कर लेना गेहूं, चावल और गन्ना की खेती कैसे की जाती है, मतलब कृषि कैसे करेंगे और उसका उपयोग के बारे में याद कर लेना। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल एग्जाम में बनता है, आपको पता है, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। सह संबंध किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा पढ़ लेना, सह संबंध, बाकी सबको छोड़ देना, ठीक है। और उसके बाद में देखिए बाष्पी तेल किसे कहते हैं, ये भी छोड़ देंगे। पौधों के संरक्षण पर एक निबंध, पौधों का संरक्षण कैसे करेंगे, ठीक है, मतलब जो वन है, वन का संरक्षण किस प्रकार से करेंगे, मतलब वन कट रहे हैं तो उनको किस प्रकार से रोकेंगे, उसके बारे में आप याद करेंगे। अफीम की खेती मोस्ट इंपोर्टेंट है, अफीम की खेती कैसे की जाती है ये आप देखेंगे, बाकी सबको छोड़ देंगे। परागकणों का जीवन ये भी छोड़ देंगे, इस सबको कोई दिक्कत नहीं है, इंपोर्टेंट नहीं है बेटा। जो काई वर्ग परीक्षण क्या होता है ये मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। उसके बाद में आता है ये सब छोड़ देंगे। देखो मसाले वाले पौधों का वर्णन, मसाले वाले पौधे कौन कौन से होते हैं, तो मसाले वाले पौधों के बारे में याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और औषधि वाले पौधे जैसे कि नीम है, अर्जुन है, ये औषधि वाले पौधे होते हैं, तो इनके बारे में याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। जो चार से पांच पौधों के नाम यहाँ याद करना है और चार से पांच पौधों के नाम यहाँ याद करना है, ठीक है बेटा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है हॉस्ट स्पोर्ट के बारे में। हॉट स्पॉट बहुत ज्यादा पूछा जाता है। और दलीय फसलों के जैविक महत्व, मतलब जो दालें होती हैं उनका जैविक महत्व हमारे लाइफ में क्या है उसके बारे में आपको याद करेंगे, बाकी इसको छोड़ देंगे। और नारियल, देखो नारियल तेल का उपयोग, नारियल तेल के बारे में देखेंगे और नारियल उपयोग कहाँ किया जाता है, नारियल तेल का वो उद्गम केंद्र क्या होता है इसके बारे में याद करेंगे बेटा, ठीक है। टिक लगा लो फटाफट आपके बुक नोट्स के पेपर में बेटा। इसके अलावा कुछ और मत पढ़ना। देखो तेल प्रदान करने वाले पौधे कौन कौन से होते हैं, तो आप तेल प्रदान वाले पौधों के बारे में याद करेंगे, ठीक है। पादप विभिन्नता केंद्र पर निबंध मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, इसको पढ़ेंगे फर्स्ट पेपर में। और पीए और आ, देखो आपीय पदार्थों के बारे में देख लेंगे, जो पीए पदार्थ होते हैं और आपीय पदार्थ कौन कौन से होते हैं, ठीक है। अल्कोहलिक और नॉन अल्कोहलिक दोनों के बारे में देखेंगे। और रेशे प्रदान करने वाले मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इस क्वेश्चन को रट लेना, जिसमें तीन पौधे सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट होते हैं कि नारियल होता है, एक कपास होता है, एक जूट होता है, ठीक है। ये रेशे प्रदान करने वाले पौधे हैं। बॉटनिकल गार्डन को याद करें ना, वनस्पति उद्यान जो भी है, बॉटनिकल गार्डन याद करेंगे, बॉटनिकल गार्डनों को याद करेंगे और नेशनल पार्कों को याद करेंगे। फर्स्ट पेपर में मोस्ट इंपोर्टेंट है। और देखो याद करना, मध्य, मध्यिका और बहुलक की परिभाषा आपसे पूछता है जो मानक विचलन के अंतर्गत आती है। तो मानक विचलन को जब पढ़ेंगे हम लोग तो वहां मध्य, मीडियम और बहुलक को पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। बाकी इन सबको छोड़ देंगे। फिड, फिड जीन बैंक क्या होता है इसको पढ़ेंगे, ठीक है। और जीन बैंक मतलब कि बीज बैंक जिसे कहते हैं, सीड बैंक के बारे में इसको पढ़ेंगे। अफीम के बारे में ऊपर दे चुका हूँ। क्रियो बैंक क्या होती है इसके बारे में पढ़ेंगे, क्रियो बैंक के बारे में, ठीक है। और देखो पादप संसाधन ये मैंने ऊपर बता चुका हूँ, ठीक है। मानक त्रुटि के बारे में पढ़ लेना, इस छोड़ देना, इसको छोड़ देना, और ये आंकड़ों का संवहन संघर्षण, सतत विकास, इस सबको छोड़ देना है। बॉटनी के सेकंड पेपर को बेटा ओपन करो, बॉटनी के सेकंड पेपर को ओपन करो फटाफट, उसमें टिक लगाओ आपको क्या क्या पढ़ना है बॉटनी के सेकंड पेपर में BSc 3rd Year वालों के लिए। देखो एक डीएनए क्या होता है बेटा, अनुवंशिक पदार्थ होता है। इसको सिद्ध करने के लिए आ जाता है कि डीएनए अनुवंशिक पदार्थ है, सिद्ध करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में न्यूक्लिक एसिड और उसकी संरचना, न्यूक्लिक अम्ल क्या होता है उसकी संरचना के बारे में देखेंगे। Genetic code, genetic code most important है, आप इसको पढ़ेंगे, इसको छोड़ देना, इसको छोड़ देना। पॉलीसेकेराइड को महत्व के बारे में इसको भी छोड़ देना है, ठीक है। विटामिन के बारे में पढ़ लेना, vitamin A, vitamin B, vitamin C, इनके बारे में। और वाटसन और क्रिक के दो, जो आपका उन्होंने डीएनए का दो गुणा मॉडल दिया था, डबल हेक्सल मॉडल दिया था, उसके बारे में याद कर लेना, ठीक है। और प्रोटीन संश्लेषण और प्रोटीन की संरचना मोस्ट इंपोर्टेंट है। कार्बोहाइड्रेट के बारे में पढ़ लेना, ये इंपोर्टेंट है बेटा, ठीक है। एंजाइम और एंजाइम के प्रकार को याद कर लेना, ठीक है। इसको बाकी छोड़ देना इन सबको। जेनेटिक इंजीनियरिंग को याद करेंगे, जेनेटिक इंजीनियरिंग पर टिक लगाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। उसके बाद में जीव प्रौद्योगिकी क्या होती है, बायोटेक्नोलॉजी किसे कहते हैं, ये पढ़ लेंगे, बाकी इन सबको छोड़ देंगे। डीएनए और आरएनए में अंतर को याद करेंगे बेटा, डीएनए आरएनए में अंतर, ठीक है। न्यूक्लियोटाइड में अंतर देख लेंगे, न्यूक्लियोटाइड क्या होता है, न्यूक्लियोसाइड, न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में अंतर ये पढ़ लेना, न्यूक्लियोसाइड और न्यूक्लियोटाइड में अंतर दोनों में मोस्ट इंपोर्टेंट है। अनुलेखन क्या होता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अनुलेखन क्या होता है, बाकी इन सबको छोड़ देंगे, ठीक है। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होता है आप इसको याद करेंगे, कोएंजाइम के बारे में याद करके जाएंगे, इसको छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे। एटीपी क्या होता है इसके बारे में याद करेंगे, इसको भी छोड़ देंगे, ट्रांसलेशन को छोड़ देंगे। चार भाग और आरएनए की संरचना को याद करके जाएंगे, आरएनए में टीआरएनए और mRNA, messenger RNA, transfer RNA दोनों को याद कर लेना। Gene house keeping, house keeping gene जो होते हैं उनके बारे में याद करेंगे। द्वितीयक मतलब सेकेंडरी मैसेंजर कैसे कहते हैं वो याद करेंगे, बाकी इन सबको छोड़ के जाएंगे। और पादप, अ, कह सकते हैं प्लांट टिश्यू कल्चर जिसे कहते हैं, पादप ऊतक संवर्धन, इसको याद करेंगे। और जीव द्रव संवर्धन के बारे में याद करेंगे। और रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी क्या होता है अब इसको याद करेंगे। ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट, बाकी इन सबको किसी को नहीं देखना है, इनको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको एग्जाम में, जो मैं आपको बता दिया ऊपर, बस इतने ही क्वेश्चनों को याद कर लेना और बाकी यहाँ कुछ नहीं देखना है, ठीक है। ये कुछ नहीं देखना है, ये वाला है, बस एक क्वेश्चन और देखना है पादप हार्मोन के बारे में, जिसमें जिब्रेलिन, ऑक्सिन और इथाइलिन पहुंचता है। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, पादप मतलब पादप वृद्धि हार्मोन कहलाते हैं ये लोग, ठीक है, जिब्रेलिन वगैरह, तो इसको आप अच्छे तरीके से याद कर लेना। उसके बाद में जाएंगे हम थर्ड पेपर में। थर्ड पेपर में आपको क्या क्या पढ़ना है बेटा वो ध्यान देख लो।
मृदा के प्रकार, मृदा के साइल ऑफ टाइप और मृदा का निर्माण कैसे होता है वे देखेंगे, और मृदा अपरदन से आप किस प्रकार से संरक्षण करेंगे, मृदा कट रही है तो आप इसको किस प्रकार से रोक सकते हैं वो आप याद करेंगे, ठीक है। खनिज संसाधन क्या होता है, खनिज संसाधन के बारे में पढ़ लेंगे। और जैविक विविधता किसे कहते हैं, जीवों में पाई जाने वाली विविधता को जैविक विविधता बोलते हैं बेटा, ठीक है। तो जैविक विविधता के बारे में पढ़ लेना, ऊसर भूमि को छोड़ देना। उसके बाद मानव और मानव और प्राकृतिक निर्मित जो जल स्रोत होते हैं, जल स्रोत का मतलब है हम मानव से और प्राकृतिक द्वारा कैसे जल स्रोत हैं उनके बारे में। नदियां क्या होती हैं, प्राकृतिक द्वारा हुई हैं, लेकिन जल स्रोत नहरें हैं, ये जल स्रोत, ये जल के स्रोत क्या है, नहर वगैरह हैं, नाले हैं, ये मानव निर्मित हैं बेटा, इसके बारे में हमें डिस्कस करना है, ठीक है। वन संसाधन उनके संरक्षण किस प्रकार से किया जाता है वो आप याद करेंगे, ठीक है। और जल, जल के प्रमुख गुण क्या होते हैं वो आप देख लेंगे जल संरक्षण के बारे में वगैरह, ठीक है। उसके बाद में ये प्रदूषण आप देख रहे हैं, रेडियोधर्मी प्रदूषण के बारे में, ध्वनि प्रदूषण के बारे में, वायु प्रदूषण के बारे में, इसके बारे में देख लेंगे, ठीक है। और जैविक समुदाय क्या होता है इसकी परिभाषा याद करेंगे। और बाकी जिसको हम छोड़ रहा हूँ उसको आपको याद नहीं करना है। तंबाकू का मोजेक रोग, उनसे संक्रमण नियंत्रण किस प्रकार से करेंगे ये करेंगे। ओजोन हाउस या ओजोन छिद्र किसे कहते हैं इसको पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, इसको आप रट के जाएंगे। अम्ल वर्षा की परिभाषा याद करके जाएंगे, अम्ल वर्षा किसे कहते हैं इसको छोड़ देना। मृदा उर्वरता किसे कहते हैं, ठीक है। हरित गृह इफेक्ट के बारे में पढ़ के जाएंगे, ये इंप्रूवमेंट के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। और आलू की जो कह सकते हैं विलमित अंगमारी रोग उनका उपचार के बारे में पढ़ के जाएंगे, इसको याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक। और बाकी उसके बाद में गन्ने का लाल सड़न रोग को याद करके जाएंगे, चिपकू आंदोलन को पढ़ के जाएंगे, जन्म दर और मृत्यु दर क्या होती है इसको पढ़ के जाएंगे, ये सब पढ़ छोड़ देंगे, ठीक है। और देखो खीरा का मोजेक रोग को याद करके जाएंगे, इसको छोड़ देंगे। पादप भूमन इसको भी छोड़ देंगे, इसको भी छोड़ देंगे। स्टोटाइप्स क्या होता है इसको भी छोड़ देंगे। Citrus cancer is most important है, नींबू का खसरा रोग जिसे कहते हैं, इसको अच्छी तरीके से रट के चले जाना। और बी ओ डी क्या होता है, बी डी ओ टेस्ट जिसे बोलते हैं, इसको आप याद कर लेना। बैंगन का लघुपत्र रोग को याद करेंगे। रेड डाटा बुक किसे कहते हैं ये करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और बाकी हमें इनमें क्वेश्चन नहीं देखना है। ये थे 2022 में जो जनवरी में अभी होने वाले हैं, 18 जनवरी से स्टार्ट है आपके इंप्रूवमेंट पेपर, उसके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है बेटा। बॉटनी के तीनों पेपर को मैंने एक्सप्लेन कर दिया। तो आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Paper Hacker यूट्यूब को सब्सक्राइब कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर करें। और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो आप प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Thank you for watching this video, bye bye.